करगिल युद्ध के समय सेनाध्यक्ष रहे जनरल बीपी मलिक जी, पुर्व सेनाध्यक्ष जनरल मनेच पांडे जी, बीरता पुरसकार प्राप्त, सेवारत और सेवा निवरत सैनिकों, करगिल युद्ध के बहदूर वीरों की माताएं, वीर नारियां और उनके समस्त परीजन, सेना के बहदूर जवानों और मेरे प्रियदेश वासियों, आज लद्धाक की ये महान धर्ती, करगिल विजय के पचीस वर्ष पूरे होने की साक्षी बन रही है, करगिल विजय दिवस हमें बताता है कि राष्ट के लिए दिये गए बलिदान अमर होते हैं, दिन, महिने, वर्ष, सदिया गुजरते हैं, सर्दिया भी गुजरती हैं, मौसम भी बदलते हैं, लेकिन, राष्ट की रख्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने वालों के नाम अमीट रहते हैं, ये देश हमारी सेना के पराक्रमी महा नायकों का सदा सर्वदा रणी है, ये देश उनके प्रती कृतज्य है, साथियों, मेरा स्वभाग्य है कि कारगिल यूत्त के समय, मैं सामान्य देश्वाची के रूप में अपने सहिनिकों के बीच था, आज मैं फिर करगिल की धरती पर हूँ, तो स्वाभाविक है, वो स्मुरुतियां मेरे मन में ताजा हो गई है, मुझे आद है कि इस तरह हमारी सेनाओं ने इतनी उचाई पर इतने कठीन युद्ध ऑप्रेशन को अंजाम दिया था, मैं देश को विजय दिलाने वाले, ऐसे सभी शुर्विरों को आदर पूर्वक प्रणाम करता हूँ, मैं इन सहीदों को नमन करता हूँ, जिनोंने कारगिल मैं मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया, साथियों, कारगिल में हमने केवल युद्ध नहीं जिता था, हमने सत्य, संयम और सामर्थ का अध्भूत परिचे दिया था, आप जानते हैं, भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा हूँ, बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना औव विश्वासी चहरा दिखाया, लेकिन सत्य के सामने असत्य वर आतं की हार हुई, साथियों, पाकिस्तान ने अतीत में जितने भी दुश्व प्रयास किये, उसे मुह की खानी पड़ी है, लेकिन पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सिखा है, वो आतंगबात के सहारे, प्रौक्षी वार के सहारे, अपने आपको प्रासंगीक बनाए रखने का प्रयास कर रहा है, लेकिन आज जब मैं उस जगह से बोल रहा हूँ, जहां आतंग के आखाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है, मैं आतंगबात के इन सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ, कि उनके नापाग मन सुबह कभी काम्याब नहीं होंगे, आतंगबात को हमारे जवाज पूरी ताकत से कुछलेंगे, दुश्मन को मुहतोड जवाब दिया जाएगा, साथियों, लगदाखो, या फिर जम्मु किश्वीर, विकास के सामने आ रही, हर चुनोती को भारत परास्त करके ही रहेगा, कुछी दिन बात इस पाँच अगस को आर्टिकल 370 का अंत हुए पाँच वर्ष पूरे होने जा रहा है, जम्मु कश्मीर, आज नए भविश्व की बात कर रहा है, बड़े सपनों की बात कर रहा है, जम्मु कश्मीर की पहचान, जी ट्वेंटी जैसी ग्लोबल समीट की अहम बैठक करने के लिए हो रही है, इंफ्रास्तेक्टर डेवलप्मेंट के साथ साथ, जम्मु कश्मीर ले लजाख में, तुरिजम सेक्टर भी तेजी से ग्रो कर रहा है, दसकों बार कश्मीर में सिनेमा गर खुला है, साड़े तीन दसक के बार, पहली बार स्री नगर में ताजिया निकला है, धर्ती का हमारा स्वर्ग, तेजी से, शांती और सहार की दिसा में, आगे बढ़ रहा है, साथियों, आज लदाक में भी, विकास की नई धारा बनी है, सिन्कुला टनल, इसके निर्मार का काम शुरू हुआ है, सिन्कुला टनल के जरिये, लदाक पूरे साल, हर मौसम में, देश से कनेक्टेड रहेगा, ये टनल, लदाक के विकास, और बहतर भविश्य के लिए, नई संभावनाओ का, नया रास्ता खोलेगी, हम सभी को पता है, कि कठोर मौसम की बज़़ से, लदाक के लोगों को, कितनी मुश्किले आती हैं, शिंकुला टनल के बनने से, ये मुश्किले भी, कम होगी, मैं लदाक के मेरे भाई बहनों को, इस तनल का काम सुरू होने के लिए, विशेस बधाई देता हूँ, साथियों, लदाक के लोगों का हीद, हमेशा, हमारी प्रांट प्रिक्ता रहा है, मुझे आद है, कोरोना के समय में, कर्गिल छेतर के हमारे कई लोग, इरान में फस गए थे, उन्हें बापस लाने के लिए, मैंने ब्यक्ति गज्द स्थर पर काफी प्रयास की है, इरान से लाकर उन्हें, जेसल मेर में ठेहराया गया था, और जब, स्वास्त की द्रिष्टी से पूरी तरह, संतोज जनग रिपोर्ट मिले, उसके बाद, उन्हें सब को उनकी घर तरह यहां पहुँचाया था, हमें संतोज है, कि हम, अनेकों जिन्दगियों को बचा पाए, यहां के लोगों की सुविदाएं बड़े, इज अफ लिविंग बड़े, इसके लिए, भारत सरकार, निरंतर प्रयास कर रही है, बिते पाँच वर्सों में ही हमने, लद्दात के बजेट को, ग्यारा सो करोड से बढ़ा कर, छे हजार करोड के कर दिया है, यानि करीब करीब, छे गुना की वृद्दी, यह पैसा, आज, लद्दा के लोगों के विकास में, यहां सुभिधाए बढ़ाने में, काम आ रहा है, आप देखिए, सडक, बिजली, पानी, सिक्षा, पावर सप्प्लाई, रोजगार, लद्दाग में हर दिसना में, द्रश्य भी बदल रहा है, परी द्रश्य भी बदल रहा है, पहली बार यहां, होलिस्टीक पानिंग के साथ काम हो रहा है, जल जीवन मिशन की वज़े से, अब लद्दाग के, 90 प्रतिसत से ज़्यादा गरों में, पाइप से, पीने का पानी पहुंच रहा है, लद्दाग के युवाओं को, क्वालिटी हाईर एजुकेशन मिले, इसके लिए यहां, सिंदू सेंट्रल युनिवर्शीटी का, निर्माण हो रहा है, पूरे लद्दाग शेत्र को, 4G नेटवर्क से जोडने का काम भी चल रहा है, 13 किलोमिटर लंबी, जोजिला टरनेल का काम भी जारी है, इसके वजन बनने से, नेशनल हाईवे, नंबर बन पर भी, आल वेजर कनेक्टिविटी हो जाएगी, साथियों, हमने देश के सिमावर्तिक छेत्रों में, विकास के असाधारन लक्षत्ताई किये हैं, चैलिंजिंग टास्क को, अपने हाथों में लिया है, बॉर्डर रोड और्डिनाइजेशन, बियारों ने, ऐसे लक्षों को पुरा करने के लिए, अभुत्पुर्व गती से काम किया है, बियारों ने, पिछले तीन साल में ही, तीन सो तीस से ज़्यादा, इन्फरास्तक्टर प्रोजेक्ट पूरे किये हैं, इसमें, लद्दाग के विकास कारियों से लेकर, पुर्वत्तर में, सेला टरनल जैसे, प्रोजेक्ट भी शामिल है, मुश्किल ट्रेरेंस में, विकास की एक गती, नए भारत की छमता, और दिशा, दोनों दिखाते हैं, साथियों, आज की वैश्वीक परिस्थितियां, पहले से अलग है, इसलिए हमारी सेनाओं को, हत्यारों और उपकरोनों के साथ साथ, कारिय शैली और व्यवस्ताओं में भी आधुनिक होना चाहिए, इसलिए देश बसकों से डिफेंज सेक्टर में बड़े रिफार्म्स की जरुवत मैसुस करता रहा था, सेना स्वयम वर्षों से इसकी मांग कर रही थी, लेकिन दुर्भाग्य से पहले इसे उतना महत्म नहीं दिया गया, बीते दस वर्षों में हमने डिफेंज रिफार्म्स को रक्षाप छेत्र की, पहली प्राध्विक्ता बनाया है, इन रिफोर्म्स के टारां, आज हमारी सेनाएं जादा सक्षम हुई है, आत्मन निर्भर हो रही है, आज डिफेंज प्रकॉर्मेंट बैंक, बड़ी हिस्सेदारी, भारतिय डिफेंज इंडिस्ट्री को दी जा रही है, डिफेंज में, रिजर्ट एंड डिवलप्मेंट बजेट का भी, 25 प्रतिशर्ट, प्रावेट सेक्टर के लिए, रिजर्व किया गया है, ऐसे ही प्रयासों का परणाम है, कि भारत का, डिफेंज प्रोडक्शन, अब सवा लाग करोड रुपिय से जादा हो चुका है, कभी भारत की जीन थी, हथियार मंगाने वाले देश के रुपे भी थी, अब भारत एक्षपोर्टर के तौर पर अपनी पहचान बना रहा है। मुझे खुसी है कि हमारी सेनाओं ने पाँच हजार से जादा हथियारों और यह सैन्य उपकरों के लीस बना कर यह तैंग किया है, कभी यह पाँच हजार आइटम्स बार से नहीं मंगवाए जाएंगे। मैं इसके लिए सेना नेत्रुत्वा को बदाई देता हूँ। साथियों डिपेंस सेक्टर में रिफॉर्म्स के लिए भी भारत की आम फोर्सित की सराना करना चाहता हूँ। हमारी सेनाओं ने बीते वर्षों में कई सांसिक निर्ने लिए हैं। सेना द्वारा किये गए जरूरी रिफॉर्म्स का एक उदारन अगनी पस्किम भी है। दसों को तक संसक से लेकर अनेक कमिटी तक में सेनाओं को युवा बनाने पर चर्चाएं होती रही है। भारत के सैनिकों की आउसत आयू एवरेज एज ग्लोबल एवरेज से ज्यादा होना ये हम सब की चिंता बढ़ाता रहा है। इसलिए ये विशाए बर्सों तक अनेक कमिटियों में भी उठा लेकिन देश की सुरक्सा से जुड़ी इस चुनावती के समाधान की पहले इच्छाशक्ती नहीं दिखाई गई। शाहिद कुछ लोगों की मानसिक्ता यह सी थी कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना, परेड करना, हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वाच्चों की आस्ता, हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वाच्चों की शांती की गारंटी, हमारे लिए सेना मतलब देश की सिमाओं को सुरक्षा की गारंटी, अगनी पत योजना के जरिये, देश ने इस महत्वपुन सपने को एड्रेस किया है, अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है, अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाय रखना है, दुर्भाग्य थे राष्टिय स्वरक्षा से जुड़े इतने सम्वेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीती का विशे बना दिया है, कुछ लोग सेना के इस रिफार्म पर भी अपने ब्यक्तिकत स्वर्थ में जुड़ की राजनीती कर रहे हैं। ये बही लोग हैं जिन्होंने सेनाओं में हजारों करोड के गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया। ये बही लोग हैं जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आदुनीक फाइटर जेट ना मिल पाए। ये बही लोग हैं जिन्होंने तेजर फाइटर प्लेइन को भी दिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली थी। साथ्यों सच्चा ये है कि अगनीपत योजना से देश की ताकत बड़ेगी और देश का सामर्थमन युवा भी मात्रु भूमी के सेवा के लिए आगे आएगा। प्राइवेट सेक्टर और प्रामेट्री फोर्सेट में भी अगनी विरों को प्राश्पिक्ता देने की गोच्णाय की है। मतहरानू कुछ लोगों की समझ को क्या हुआ है उनकी सोच को क्या हो चुका है ऐसा ब्रम भला रहे हैं कि सरकार पेंशन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है। मैं जड़ा ऐसे लोगों की सोच सिर्फ शर्म आती हैं लेकिन मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूँ। जड़ा कोई मुझे बताए आज मोधी के शासनकान में जो भरती होगा कि आज ही उसको पैंशन देना है गया। उसको पैंशन देने की नौबत तीस साल के बाद आएगी। और तब तो मोधी 105 साल का होगा। और तम नभी मोधी की सरकार होगी। क्या मोधी जब 105 साल का होगा। तीस साल के बाद जो पैंशन बचेगा। उसके लिए मोधी ऐसा राजनीती है जो आज गाली खाएगा। क्या तरक दे रहे हैं। लेकिन साथ्यों मेरे लिए दल नहीं बेसर्वो परी है। और साथ्यों मैं आज गर्व से कहना चाहता हूँ। सेना और द्वाना लिए गई इस पैसले का। हमने सम्मान किया है। और जैसा मैंने पहले कहा। हम राजनीती के लिए नहीं राष्ट्र नीती के लिए काम करते हैं। हमारे लिए राष्ट की स्वरक्साथ सर्वो परी है। हमारे लिए एक सो चालीस करोड की शांती ये सबसे पहले है। साथ्यों जो लोग देश के युवाओं को गुम्रा कर रहे हैं। उनका इतिहास साथ्ची है कि उन्हें सैनीकों की कोई परवा नहीं है। ये वही लोग हैं जिनोंने एक मामुली रकम पांचो करोड रुपए दिखा दिखा कर वन रैंग वन पैंशन पर जूठ बोला था। पांचो करोड ये हमारी सरकार है जिसने वन रैंग वन पैंशन लागू किया। पूर्वा सैनीकों को सवा लाग करोड रुपए से जादा दिये गए। अब कहां पांचो करोड कहां सवा लाग करोड इतना जूठ और देश के जमानों के आँख में दूल जोकने का पाप। ये वही लोग हैं जिन्नोंने आजहादी के साथ दसक बाद भी सेना की मांग होने के बावजुद भी देश के बीर सैनीकों के परिवारों की मांग होने के बाद भी हमारे सहीदों के लिए बार मेमोरियल नहीं बनाया तालते गए कमीटियां मनाते गए नक्से दिखाते गए ये बही लोग हैं जिन्नोंने सीमा पर तैनात हमारे जमानों को परियापत बुलेट प्रूप जैगेड्स भी नहीं दी थी और साथ्यों ये बही लोग है जो करगील विजय दिवस को भी नजर अंदाज करते रहें ये तो देश की कोटी कोटी जनता के आशिरवाद है कि मुझे तीसरी बार सरकार बनाने का मोका मिला और इसलिए आज ये अव महत्पूर्ण ऐतिहासी घटना का हम पुन्य समर्ण कर पा रहे हैं बढ़ना अगर वही आजाते तो इस युद्ध विजय की इस तवारिक को याद नहीं करते शाथियों कारगिल की विजय ये किसी सरकार की विजय नहीं थी कारगिल की विजय ये किसी दल का विजय नहीं था ये विजय देश की थी ये विजय देश की विरास्थ है ये देश के घर्व और स्वाविमान का पर्व है मैं एक बार फिर एक सो चालिस करोड देशवाश्यों की तरफ से मेरे वीर जमानों को स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूं सभी देश्वाश्यों को पुना एक बार कारगिल विजय के पचीस वर्ष की शुप कामनाय देता हूं मेरे साथ बोले भारत माता की ये भारत माता की जाएं मेरे उन वीर शहीदों के लिए हैं मेरे वीर भारत मा के वीर सपतों के लिए हैं भारत माता की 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 भारत बहुत धन्यवाद अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें